Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। गाइस, आज का जो मैं ये वीडियो लेकर आई हूँ ये है कि आपका जो बेबी है वो Cerelac जो है उसे कब से आपने स्टार्ट कराना है और कितना देना है और कब से देना है, कौन सा ब्रांड यूज़ करना है आपने, उसके लिए कितनी बार देना है। तो हम इस वीडियो में यही सब बातें डिस्कस करने वाले हैं और उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आएगी। पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, शेयर करें इस वीडियो को और मेरी वीडियो मेरे चैनल को subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए विदाउट एनी फर्दर डिले मैं वीडियो को स्टार्ट करना चाहूँगी। गाइज़ देखिए, जो Cerelac होता है वो हमें देना होता है स्टार्टिंग जो होती है सिक्स प्लस के बेबी को, क्योंकि सिक्स मंथ तक बच्चा सिर्फ फ़ीड करता है, सिर्फ अपनी मम्मा का दूध पीना चाहता है और हमें देना भी वही चाहिए। छः मंथ तक के बच्चों को डॉक्टर भी ये प्रिस्क्राइब करते हैं कि हमें और कुछ नहीं देना है, हमें सिर्फ उन्हें फ़ीड कराना होता है, उसके अलावा उनमें उन्हें कुछ भी खाने को नहीं देना होता। इनफैक्ट डॉक्टर ये भी प्रिस्क्राइब करते हैं कि उन्हें पानी भी नहीं देना होता है इन बिटवीन सिक्स मंथ तक, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो बीमारियां होती हैं वो पानी से ही होती हैं। तो सिर्फ जो मम्मा का दूध होता है वही सबसे ज़्यादा सर्वोत्तम मिल्क होता है। ये हर फार्मूला मिल्क पे भी लिखा होता है और हर बॉक्स पे Cerelac हो चाहे कुछ भी, सब पे वो मेंशन होता ही होता है। तो गाइज़ हमें जो सॉलिड कुछ स्टार्ट करना है बच्चों के लिए वो हमें स्टार्ट करना होता है सिक्स प्लस के बेबीज़ को। जैसे कि मैं पर्सनल आपसे शेयर करना चाहूँगी, मेरी जो डॉटर है वो अभी नाइन में आज ही लग गई है। तो अगर मैं बात करूँ कि Cerelac की, यस मैंने उसे Cerelac देना शुरू कर दिया है क्योंकि वो नाइन की कंप्लीट होकर अब वो टेन में लग चुकी है। मैं आपको दिखाना चाहूँगी कि मैं कौन सा Cerelac यूज़ कर रही हूँ। मैं नेस्ले का Cerelac यूज़ कर रही हूँ उसके लिए, और ये मैं अभी यूज़ कर रही हूँ mix fruit, wheat rice mix fruit है ये। इसमें क्या है, क्योंकि वो अभी टेन में स्टार्ट हो चुकी है आज से, तो मैंने ये वाला अभी दो दिन पहले से ही उसको देना शुरू कर दिया था। इससे पहले मैंने एट मंथ से स्टार्ट कराया, क्योंकि सिक्स से मैंने उसे देना शुरू नहीं किया था एकदम से Cerelac। मैं और चीज़ें कुछ घर में जो भी बनाती थी, जैसे सपोज़ मैंने सूजी की खीर बना दी है या मैंने आ, कुछ उपमा बना दिया है कभी, या हल्का हल्का सा कभी खिचड़ी है, कभी लाइट लाइट सा बिल्कुल स्टार्ट किया था। एकदम से मैंने कुछ भी उसे देना शुरू नहीं किया था, उसे बिस्किट्स देना मैंने उसे स्टार्ट कर दिया था, या सूजी के रस आते हैं, सूजी के रस आप हल्का सा दूध में डिप करके उसको हल्का हल्का वो भी खिला सकते हो। तो मैंने ये सब चीज़ें स्टार्ट करी थी। हैवी मैंने सॉलिड मैंने एट मंथ से स्टार्ट किया है। बाकी जो बॉक्स पे होता है वो आप उसे स्टार्ट कर सकते हैं सिक्स मंथ से ही। इसमें क्या होता है, देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे कि हमें किस एज से, तो हमें सिक्स प्लस एज से ही स्टार्ट कर देना चाहिए। अगर आपके पास टाइम नहीं है कि आप घर में उतनी चीज़ें नहीं बना पा रहे हैं, तो इसमें क्या होता है, सारी एज मेंशन होती है, six, eight, ten, twelve and eighteen. या इस एज के वाइज से ही आप उसको Cerelac देना शुरू कर सकते हैं। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आपने क्या करना है, इसमें जो स्पून होती है ना वो बहुत बिग होती है, तो आपने क्या करना है, वो जो स्पून है वो अगर आप थ्री स्पून इसमें लिखा होता है two to three spoon, but आप टू और थ्री स्पून ना देकर आप स्टार्टिंग में खाली डेढ़ स्पून दें, जिससे आप को पता चले कि बच्चा डाइजेस्ट भी कर रहा है। और अगर वो डाइजेस्ट कर पा रहा है, हाँ वो उतना खा रहा है और आपको लग रहा है कि नहीं ये अभी और खा सकता है, तो आप उसको टू स्पून दें, फिर थ्री स्पून, इस तरह धीरे धीरे थोड़ी सी क्वांटिटी बढ़ाएं। मेंशन तो उस पर होता है, बट जितना उसमें मेंशन होता है थ्री स्पून बहुत ज़्यादा हो जाता है बनने के बाद और वो बच्चा नहीं खा पाता है। बट हमें लगता है नहीं उस पर तो मेंशन है, बच्चे को खिला देना चाहिए, और बच्चा फिर वो पॉटी कर देता है खा के, क्योंकि उसे वो डाइजेस्ट होता ही नहीं है। तो गाइस हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि हमें एकदम से बहुत ज़्यादा क्वांटिटी नहीं देनी है, धीरे धीरे ही हमें स्टार्ट करना है, क्योंकि बच्चा नई नई चीज़ एकदम से खाना शुरू करता है तो ज़रूरी नहीं कि वो उसे सूट ही कर जाए, क्योंकि सिक्स छः महीने तक तो उसने सिर्फ दूध ही पिया होता है, पानी तक भी बल्कि नहीं पिया होता है। तो धीरे धीरे हमने चीज़ों को शुरू करना है। और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि जब तक बच्चा वन ईयर का नहीं हो जाता है तब तक आप उसे मिनरल वाटर ही दें, जो नॉर्मल बॉटल या कैन का पानी आता है वो प्लीज़ उसको ना दें, क्योंकि सबसे ज़्यादा बीमारियाँ जो होती हैं वो उसी से होती हैं। इसमें कई सारे फ्लेवर्स आते हैं, मैं आपको बताती हूँ। वीट एप्पल कैरेट का आता है, राइस आता है, वीट और खाली वीट का आता है या वीट एप्पल का आता है। एट मंथ में अलग आते हैं, wheat apple creamy, wheat orange, rice vegetable khichdi. In fact इसमें एक और दे रखा है खिचड़ी विद वेजिटेबल एंड घी तक है इसमें इंक्लूड, और रागी एप्पल भी दे रखा है इसमें। बहुत सारे फ्लेवर्स हैं एट मंथ से जो स्टार्ट हो रहे हैं। टेन मंथ्स में इसमें दे रखा है कि वीट का है राइस मिक्स फ्रूट है, वीट राइस मिक्स वेज है and wheat honey and dates का है, जो आ, आ, उसका खजूर का और शहद का जो होता है। और इसमें ट्वेल्व मंथ्स में सिर्फ मल्टीग्रेन एंड फ्रूट्स है और नंबर टू है मल्टीग्रेन दाल वेज, टू ही इसमें दे रखे हैं खाली। और इसमें जो एटीन मंथ्स में है वो है five grain and fruits, five grain and vegetables. तो इसमें मैंने आपको ये बताना चाहा है कि अलग अलग एज में अलग अलग फ्लेवर्स हैं, आप इसमें कोई सा भी ले सकते हैं। आप चाहें तो इसमें टू बाय कर सकते हैं, एक मॉर्निंग में फ्रूट्स का दे सकते हैं और उसे एक इवनिंग में या फिर आप जब भी छः सात बजे आप खिलाना चाहें उसे तो दाल का या फिर आप वीट का भी दे सकते हैं। बट आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है, राइस या फ्रूट का तो आप सिक्स प्लस से स्टार्ट कर सकते हैं, बट वीट जो होता है ज़रूरी नहीं बच्चे को एकदम से सूट कर जाए, क्योंकि ये एक हैवी चीज़ है तो बच्चे को एकदम से सूट नहीं करेगी आई थिंक, क्योंकि मैंने भी शुरू नहीं किया था। तो मैं यही सजेस्ट करूँगी आपको कि आप ही थोड़ा सा एट मंथ से शुरू करें, क्योंकि बच्चा नया नया खाता है तो ज़रूरी नहीं उसे सूट कर जाए। तो आप राइस का या फ्रूट वाला स्टार्ट करें, इसमें कई फ्लेवर्स भी हैं अलग अलग, तो आप वो भी चूज़ कर सकते हैं अकॉर्डिंगली कि बच्चे को कौन सा पसंद आ रहा है। समटाइम्स क्या होता है बच्चे को कोई आपने खिलाया उसने खाया नहीं, मुंह से निकाल दिया या उससे वॉमिट हो गई या या उसको सूट नहीं करा, लूज मोशन लग गए। तो इसमें यह भी हो सकता है कि आपने ज़बरदस्ती उसे खिला दिया हो और वो फ्लेवर उसे पसंद नहीं आ रहा, आप फ्लेवर भी चेंज कर सकती हैं, या उसे एकदम से वो नई नई चीज़ खाने को मिली है तो शायद उसे वो इसलिए पसंद नहीं आ रहा होगा, तो आप उस टाइम उसे पसंद नहीं आया तो कोई बात नहीं, दो तीन दिन बाद ट्राई करें, बट जो बना हुआ है उसको नहीं यूज़ करना, वो आपने हटा देना है और जो नया आप उसे यूज़ करेंगे उसे एयर टाइट कंटेनर में करके रखें और वो आप उसे बना के दे सकते हैं। तो रीज़न कुछ भी हो सकता है, क्योंकि नया नया बच्चा खाना शुरू करता है तो हमें खुद इतनी चीज़ें पता नहीं होती कि उसने क्यों नहीं खाया, क्या रीज़न है। इसमें क्या होता है कि आपको इसे बनाना कैसे है, आप इसे काउ मिल्क में या बफेलो मिल्क में प्लीज़ बिल्कुल ना बनाएँ, क्योंकि ये मिल्क में नहीं, ये पानी में बनाना होता है। आप चाहो तो देखिए सजेस्ट करने वाले सजेस्ट करते हैं कि फार्मूला मिल्क में भी दे दो, या आप इसको आ, मतलब जैसे कि जो आप फीड कराते हैं उस मिल्क में भी दे सकते हैं, जैसे पंप के थ्रू मिल्क निकाल के। बट मैं सुपो मैं ये सजेस्ट करूँगी आपको कि आप इसे वाटर में ही दें, हल्का सा वाटर को उसको गर्म करें, हर वार्म वाटर में दें उसे, हल्का ज़्यादा बहुत तेज़ गर्म नहीं हो, बहुत ठंडा सा पानी में बना के दोगे ना अगर ठंडे पानी में तो वो नहीं उसे टेस्ट आएगा। वार्म वाटर होना चाहिए, उसे टेस्ट आएगा तब खाने में। बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना है, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है, स्मूथ होना चाहिए, इससे बच्चे को सटकने में आसानी हो और ईजिली वो खा पाए। अब बात करते हैं कितनी बार देना है। अगर हम कितनी बार देने की बात करें तो आप इसको ट्वाइस डे दे सकते हैं, एक दिन में दो बार दे सकते हैं। जैसे कि मैं तो अभी वन टाइम देती हूँ, शाम को मैं खिचड़ी वगैरह ही उसे देती हूँ। आप चाहो तो उसको टू टाइम दे सकते हो। बट क्या आता है कि अगर आप घर की चीज़ें बनाकर दोगे तो वो ज़्यादा अच्छा है। इसमें जो दाल है, घी है, पता नहीं वो कितने टाइम तक मतलब कंटेन होता है। तो अकॉर्डिंग टू मी देखा जाए तो मैं उसे खिचड़ी देती हूँ। अभी क्या है ना, जैसे छोटी थी जब मैंने खिचड़ी शुरू करी ना, मैं आपसे एक पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ। तो मैंने क्या करा था, मैंने वो खिचड़ी है, मैंने वो ना वो मिक्सी में पीस दी, तो वो जो वो उसका फ्लेवर आया ना, मतलब फ्लेवर सॉरी, जो उसका वो एक तरह से जो वो बन गया, तो वो बनने के बाद कैसा रहा, बिल्कुल एकदम Cerelac टाइप हो गया मिक्सी में पीसने के बाद। बच्चे ने फटाफट फटाफट एकदम क्विकली खा लिया। तो मैं ये सजेस्ट करूँगी आपको कि अगर आपका बच्चा उस टाइम पे वो इस तरह से खिचड़ी नहीं खा पा रहा है, कि आपको लग रहा है कि नहीं सटकने में प्रॉब्लम हो रही है, अभी छोटा है अभी, हम क्या करते हैं, हम छोड़ देते हैं, यार अभी तो खाना शुरू नहीं कर रहा है ये, नहीं, आप उसको वही चीज़ मिक्सी में पीस के दें, हो सकता है फटाफट फटाफट उसको फिनिश कर ले। आपने ये एक बार ट्राई करना है तरीका, मैंने तो ट्राई करा, मुझे बहुत ईजी लगा, बच्चा फटाफट खा लेता है, टाइम बचता है, मेहनत बचती है, क्योंकि इस टाइम पर हमारी बॉडी में उतनी एनर्जी होती नहीं कि हम उसके साथ इतना टाइम अपना लगाएं। तो ये भी एक चीज़ है। सेकंड थिंग क्या होती है, इसके Cerelac के ना कोई साइड इफेक्ट नहीं है। इनफैक्ट मेरी बड़ी बेटी भी है, वो है अभी नाइन इयर्स की, तो मैंने तो उसे बहुत खिलाया है, ये बहुत ही खिलाया है। तो क्योंकि उस टाइम पे भी इतना नहीं हो पाता है कि मैं ये सब चीज़ें बना बना के देती थी उसे थोड़ी बहुत, तो वन टाइम तो मैं उसे देती ही देती थी। कोई साइड इफेक्ट नहीं है, बहुत अच्छा है, बच्चे का पेट भर जाता है और वो आराम से दो घंटे तक खेलता है, कोई ब्रेस्ट फीड देने की भी उस टाइम पे इन बिटवीन नीड नहीं होती है। तो ये बहुत अच्छा है, कोई साइड इफेक्ट नहीं है, आप इसे ईजिली यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि मैं तो बहुत टाइम से इसे यूज़ कर रही हूँ। मंथ वाइज ज़रूर ध्यान रखें इसका कि इसे आपने मंथ वाइज देना, ये नहीं कि आपने एट मंथ में बच्चे को टेन मंथ वाला दे दिया, नहीं, वो उसे डाइजेस्ट नहीं है, क्योंकि उसका जो आ, जो उसकी डाइजेशन सिस्टम होता है वो उतना स्ट्रांग नहीं है अभी कि आप उसे एकदम से हैवी वाला टेन मंथ वाला दे दें, नहीं, अकॉर्डिंग टू एज ही आप प्लीज़ उसे खिलाएं। मैं ये आपको सजेस्ट करूँगी। एक्सपायरी डेट ज़रूर देखें, अगर आपको लग रहा है जल्दी से एक्सपायरी होने वाला है, वो अभी तो अभी तो बचा है महीना भर, तो नहीं आप उसे मत लें, कम से कम सिक्स मंथ तक की एक्सपायरी वाला ही आप इसमें देखें। और कोशिश ये करें कि इसको आप पंद्रह से बीस दिन में एक बॉक्स को ख़त्म कर दें। मेरा ये बॉक्स फिफ्टीन डेज़ भी प्रॉपर चल नहीं पाता होगा, उससे पहले ही ये ख़त्म हो जाता है। तो बहुत अच्छा है, आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इसे किसी एयर टाइट कंटेनर में ही आपने रखना है, जिससे कि ये जल्दी से ख़राब नहीं होगा। और हाँ, ऐसा नहीं है कि आपने इसको दे दिया तो आप ब्रेस्ट फीड कराना बंद कर देंगे, नहीं, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपने वो बिल्कुल बंद नहीं करना कि आपने ये स्टार्ट कर दिया तो आपको उससे रिलीफ मिल जाएगा, नहीं गाइज, आपने वो ज़रूर स्टार्ट रखना है। बाकी घर में जो भी चीज़ें होती हैं आप वो बना के उसको खिलाएं। मैं तो सब कुछ खिलाती हूँ, एवरीथिंग। रोटी बनाती हूँ तो मैं उसे रोटी भी पकड़ा देती हूँ। अगर मैं कुछ दाल राइस खा रही हूँ तो हल्का हल्का मुँह में खिलाती रहती हूँ। चाय, बिस्किट्स या कुछ बाहर का, मतलब कुछ भी ऐसी चीज़ है जो मुझे लग रहा है कि हाँ वो खा लेती है, मैं उसे पकड़ा देती हूँ या मैं उसे खुद से भी थोड़ा थोड़ा सा खिलाती हूँ। उससे क्या होता है, बच्चे को एक खाने की हैबिट हो जाती है, आदत पड़ जाती है। वरना अगर आप चूज़ी उसे रखेंगे, नहीं नहीं ये तो वो खाता नहीं, ये तो वो खाता नहीं, तो वो बड़े होकर वही वाली हैबिट आ जाएगी बिल्कुल उसके अंदर। आपने इन चीज़ों का बिल्कुल ध्यान रखना है कि उसे मतलब चूज़ी बिल्कुल मन नहीं बनाना है कि ये नहीं खाना या वो नहीं खाना, सब कुछ उसको हर चीज़ एक चीज़ आपने उसे खिलानी है गाइज़। और इसमें एक चीज़ और मैं बोलना चाहूँगी आपको कि आपने बहुत ध्यान से ये सब मतलब बच्चे को खिलाने का सोचना है कि बच्चे को लूज़ मोशन लग रहे हैं या अगर आपको लग रहा है कि उसे सूट नहीं कर रहा है या उसे वोमिटिंग हो रही है, तो आप एक बार डॉक्टर से भी कंसल्ट कर सकते हैं या फिर आप उसका फ्लेवर भी चेंज कर सकते हैं। नहीं तो फिर आप दो तीन दिन के लिए स्किप कर दें, कुछ टाइम बाद दोबारा से शुरू करें। समटाइम बच्चे एकदम से मुंह नहीं लगाते हैं सॉलिड चीज़ों को। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, आपने उन सब चीज़ों को पे भी ध्यान देना है। और हाँ, जो आपने बनाया है उसको भी ये नहीं कि बना लिया और उसको फिर आपने दो घंटे बाद अभी नहीं खाया, चलो दो घंटे बाद खिला देती हूँ, नहीं नहीं, आपने ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। फिर वो देखिए वेस्ट ही है जो आपने बनाया, इसलिए कम बनाएं। अगर वो खा रहा है तो ठीक है, नहीं खा रहा तो फिर वो वेस्ट आइटम में जाएगा, आप उसे दोबारा से नहीं खिलाना प्लीज़ उसको बना हुआ। बने हुई तो हम कोई भी चीज़ नहीं खिलाते हैं, बट वो Cerelac तो वैसे ही आ, ये बाहर की चीज़ें होती हैं, तो हम इन चीज़ों पर थोड़ा सा और फोकस करेंगे कि हम इन्हें दोबारा से ना खिलाएं। और मेरे हिसाब से अभी तक मैंने आपको जो भी एडवाइस दी है, अपनी जो भी आपको जानकारी दी है, वो आपके लिए आ, मतलब आपको अच्छी लगी होगी। तो अगर आपको ये सब मेरी एडवाइस अच्छी लगी हो, जो भी मैंने आपसे अभी शेयर करी है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। और मेरी जो दोनों डॉटर्स हैं, मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करती रहूँगी और मैं जल्द मिलूँगी एक न्यू वीडियो में। Till then take care and bye bye.